Hi guys, welcome to Oliveboard. कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करता हूँ सभी लोग बढ़िया होंगे। मैं सौरभ आप सभी लोगों का साइंस एंड क्वांट फैकल्टी। और गाइज यहाँ पे आज अपन यहाँ पे डिस्कशन में रखने वाले हैं लेवल थ्री का फाइनल कट ऑफ क्या हो सकता है, ठीक है। फाइनल कट ऑफ इसलिए क्योंकि भाई इसके आगे अब कोई टाइपिंग टेस्ट नहीं है, कोई साइको टेस्ट नहीं है, डायरेक्ट जो बच्चे हैं वो डीवी के लिए जाएंगे, ठीक है। तो ये बात याद रखिएगा कि डायरेक्ट यहाँ पे जो लेवल थ्री वाले बच्चे हैं ये आपका ट्वेल्थ प्लस, पहली बात तो ये पता होना चाहिए कि आपको ट्वेल्थ पास होना चाहिए इस पोस्ट के लिए, ठीक है, लेवल थ्री की पोस्ट के लिए। और आपके जो बच्चे हैं वो फाइनल कट ऑफ मतलब क्लियर करके आप डायरेक्ट डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में जाएंगे, ठीक है। कोई साइको, कोई यहाँ पे टाइपिंग टेस्ट आपका नहीं होगा। तो क्या हो सकता है सेफ स्कोर? सेफ स्कोर मतलब कि वो स्कोर जिसपे आप सिलेक्शन लेंगे, और एक वो स्कोर होता है जिसपे आपकी कट ऑफ क्लियर होगी। तो अपन बात करेंगे फाइनल कट ऑफ के बारे में और उसके अलावा सेफ स्कोर के बारे में भी बात करेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले मैं बता दूं, Oliveboard ने बहुत शानदार अपना टारगेट बैच लाया है आरआरबी पीओ 2022 का। प्रीलिम्स और मेंस दोनों को टारगेट करने वाला है मेरे भाई। राधे सर, लोकेश सर और आदित्य सर, Oliveboard के तीन सबसे बेहतरीन फैकल्टीज इस बैच को पढ़ाने वाले हैं। आप यहाँ पे सौरभ कोड का इस्तेमाल करके सबसे ज़्यादा डिस्काउंट ले सकते हैं पूरे पैंतालीस परसेंट का, ठीक है। तो ये कोर्स आपको मिल जाएगा तेरह सौ चौहत्तर में। Oliveboard ने एक और सत्रह से बीस जून तक सुपर सिलेक्शन स्पेशल अपना ऑफर ऑन किया है। इसमें सारे बैंकिंग और इंश्योरेंस और सारे एसएससी के साथ साथ सारे रेलवेज के जो भी आपके कोर्सेज हैं, जो भी आपके वहाँ पे टेस्ट वगैरह हैं, उस पर पचपन परसेंट का डिस्काउंट पूरा चल रहा है, ठीक है। तो अच्छा खासा यहाँ पे पॉपुलर डिमांड पे काफ़ी ज़्यादा डिस्काउंट ऑफर किया गया है। आप सारी चीज़ें सौरभ कोड से यहाँ पे ज्वाइन कर सकते हैं, चाहे आप बैंक के हों चाहे रेलवे, एसएससी, हर जगह सौरभ कोड चलेगा, मैक्सिमम डिस्काउंट आपको वहाँ पे मिलेगा। अगर हम पेपर की लेवल की बात करें कि लेवल थ्री का जो पेपर आया था काफ़ी ईजी पेपर आया था। चाहे मैं बात करूँ आपका जो आ, पेपर हुआ था लेवल थ्री का, एक हुआ था चौदह तारीख को, ठीक है, चौदह जून को, या जो आपका पेपर हुआ था उसकी बात कर लें, या जो आज सत्रह जून का पेपर हुआ है इसकी बात कर लें, सारा दोनों ही पेपर जो आपके हुए हैं लेवल थ्री के, तो काफ़ी ईजी पेपर आया था और बच्चों ने अच्छे खासे सवाल यहाँ पे करके आए हैं, ठीक है। तो मैथ्स का जो भी लेवल था ईजी मॉडरेट आपके कम से कम कह सकते हैं पाँच छः सवाल थे, और जो आपके उनतीस तीस सवाल थे वो लगभग आसान लेवल के ही थे। जो रीजनिंग आई थी वो भी थोड़ा सा इजी टू मॉडरेट लेवल की आई थी। जो पजल क्वेश्चन आए थे वो लेवल थ्री में आज की स्पेशली सत्रह जून की शिफ्ट में काफ़ी आसान सवाल देखने को मिले हैं। पजल से पाँच छः सवाल आए हैं लेकिन आसान देखने को मिले हैं। जी के एज यूजुअल जैसे बाकी जगह आ रही है उसी तरह आ रही है, इजी टू मॉडरेट लेवल में, moderate level static question, old current affairs दो हज़ार इक्कीस के। और लेकिन जीके भी ऐसी आ रही है कि करीब पैंतीस से आपका चालीस सवाल वहां पे बच्चे अटेम्प्ट करके आ रहे हैं। और बाकी इसके अलावा अगर देखा जाए तो मैथ्स में तो बच्चे लगभग लगभग पूरा पूरा बत्तीस से पैंतीस सवाल मैथ में कर दे रहे हैं, और बच्चे यहाँ पे रीजनिंग में भी अच्छा खासा अटेम्प्ट करके आ रहे हैं। मतलब बहुत देखा जाए तो थर्टी प्लस तो अटेम्प्ट बच्चे करके आ ही रहे हैं। तो ओवरऑल अगर मैं पेपर देखूँ तो पेपर आपका जो आ रहा था लेवल थ्री का थोड़ा ईजी तरफ था। जो बच्चों का अटेम्प्ट है वो 90 प्लस तो आपका एवरेज अटेम्प्ट बच्चों का वहां पे जा रहा है। तो इस चीज़ को अगर हम थोड़ा सा फोकस करें कि लेवल थ्री का पेपर जो था वो आपका आसान आया था और वहां पे जो आपका अटेम्प्ट था वो भी करीब आपका 90 प्लस के अराउंड था, तो उसके अकॉर्डिंग क्या कट ऑफ हो सकती है उस पर अपन यहाँ पे चर्चा करते हैं। आपको पता है दो आ, दो अलग अलग ग्रुप ऑफ जोन डिवाइडेड था जहाँ पे लेवल थ्री का पेपर हुआ था। एक चौदह तारीख को हुआ था आपका भुवनेश्वर, बिलासपुर, इन सारे रीजन में, मुंबई, गोरखपुर, चंडीगढ़, मुजफ्फरपुर। उसी तरह जो आपके कुछ हाई कट ऑफ जोन है, भोपाल हो गया, पटना हो गया, ठीक है, जम्मू आपका कोलकाता हो गया, ठीक है, अहमदाबाद, इलाहाबाद, ठीक है, तो ये सारे जोन का जो पेपर था लेवल थ्री का अभी सत्रह तारीख को हुआ और पेपर काफी आसान देखने को मिला था। अगर आप बात करें commercial clerk cum ticket, commercial cum ticket clerk, ये आपकी पोस्ट होती है और ट्वेल्थ पास ये पोस्ट होती है, ये लेवल थ्री की पोस्ट है, केवल इतनी ही वैकेंसीज हैं और इसमें उनचास सौ चालीस आपकी टोटल वैकेंसी है। तो लेवल थ्री की जो वैकेंसीज हैं वो उनचास सौ चालीस हैं। यहाँ से ये भी पता है कि भैया कमी वैकेंसी है, लो वैकेंसी है यहाँ पे, ठीक है, और बच्चे बहुत ज़्यादा हैं क्योंकि भैया पेपर जो है वो ट्वेल्थ पास वालों का है। तो अपने मन से तो पहली बात आप ये चीज़ निकाल दें, अगर किसी भी स्टूडेंट को ये लगता है कि भैया मैं पैंसठ सत्तर नंबर ला के लेवल थ्री में सिलेक्शन ले लूँगा, मुश्किल नहीं है, आ, मतलब एक तरह से कह सकते हैं इम्पॉसिबल वाली बात आप कर रहे हो, ठीक है, बहुत मुश्किल है आप वहाँ पे सिलेक्शन ले पाएँ। अगर हम बात करें लेवल तीन का, जो चौदह जून का पेपर हुआ था, उसमें साठ से सत्तर वालों को तो निकाल ही दो, इनका कुछ नहीं हो सकता है यहाँ पे जो पेपर का लेवल था। यहाँ से अगर हम देखें सत्तर से ऊपर अटेम्प्ट करने वालों का, तो यहाँ पे सत्तर से अस्सी में पंद्रह परसेंट, अस्सी से नब्बे में पच्चीस, नब्बे से सौ में बीस और सौ से एक सौ दस नंबर एक सौ दस सवाल करने वाले इकतीस परसेंट बच्चे हैं। अगर इसमें मैं ये भी मान लूं कि यहाँ पे अगर फिफ्टी परसेंट का एरर भी अगर मैं मानूं तो भी आपका फिफ्टी परसेंट बच्चे यहाँ पे ट्रू हैं जिन्होंने सौ से ज़्यादा सवाल वहाँ पे अटेम्प्ट करे हैं, ठीक है। और बाकी अगर देखें तो यहाँ पे एक अच्छा खासा चंक आपका फोर्टी फाइव परसेंट का अस्सी सवालों से ज़्यादा यहाँ पे क्वेश्चन अटेम्प्ट करके आ रहा है। अगर मैं यहाँ पे एक्यूरेसी फैक्टर इतना मानूं कि अगर कोई भी बच्चा यहाँ पे नाइन्टी परसेंट तक का अगर क्वेश्चन यहाँ पे करेक्ट करके आता है, टेन परसेंट का बस वहाँ पे वो गलत करके आता है, तो भी आपका कट ऑफ जाने का अच्छा खासा चांस है। इसी तरह अगर सत्रह जून का लेवल तीन का फर्स्ट शिफ्ट का मैं अगर पेपर की बात करूं तो आज भी आपका ये रेंज नौ से सब नौ से नब्बे से सौ सवाल के बीच में बहुत ज़्यादा चंक है, छत्तीस परसेंट का। दूसरी शिफ्ट में भी नौ से नब्बे से सौ के बीच में चौंतीस परसेंट का यहाँ पे स्टूडेंट का डेटा है, जो कि इस लेवल थ्री में सेकंड शिफ्ट में इतने सवाल अटेम्प्ट करके आए हैं। मतलब एक अच्छा खासा नंबर है जो कि ये बताता है कि बच्चों ने सौ से ज़्यादा भी सवाल करके आए हैं। और पेपर वाकई में सुबह वाला भी इजी शिफ्ट थी और बाकी जो पेपर आए थे वो भी आपके इजी शिफ्ट में आए थे, मतलब जीके ही थोड़ा कठिन थी, रीजनिंग और मैथ इतनी ज़्यादा कठिन नहीं आई थी। अब फिर बच्चे को वही बात है, बच्चा कहेगा भाई सर हमारी वाली तो बड़ी कठिन थी, आप कैसे बोल रहे हो, आप पेपर देने नहीं गए थे। मेरे भाई आपको अगर आज का पेपर में भी सुबह की 17 जून की फर्स्ट शिफ्ट भी पेपर कठिन लगा ना, मतलब तुम्हारी तैयारी नहीं थी मेरे भाई, तुम किसी को दूसरे को दोष मत दो, बच्चे बहुत पढ़ रहे हैं आज की डेट में और अच्छा खासा नंबर ला रहे हैं। और चलिए इसी पे बात कर लेते हैं। मैं अगर हाई कट ऑफ जोन की बात करूं तो पहले मैं आपको बात करूंगा एक्सपेक्टेड कट ऑफ की। अब देखिए एक्सपेक्टेड कट ऑफ जो मैं ये बता रहा हूं तो इसका एक रेंज दे रहा हूं, रेंज में दे रहा हूं क्योंकि हाई कट ऑफ जोन में भी अलग अलग जोन होता है। कोई जोन का नंबर आपका यहाँ पे अट्ठासी नंबर जाएगी कट ऑफ, कोई जोन की छियासी नंबर जाएगी, कोई जोन की आपकी बयासी नंबर ही जाएगी, लेकिन सारे हाई कट ऑफ जोन है, ठीक है। इसीलिए मैं सारी एक रेंज दे रहा हूं आपको कि जो जितने भी हाई कट ऑफ वाले जोन हैं तो लगभग लगभग इस रेंज में इनकी कट ऑफ रहने वाली है। और सेफ स्कोर क्या होना चाहिए फाइनल सिलेक्शन का वो भी मैं बताऊं। तो यूआर कैटेगरी से मैं जल्दी जल्दी बता दे रहा हूं जिससे आपका ज्यादा टाइम ना लगे। अठहत्तर से अट्ठासी नंबर, ठीक है, यूआर कैटेगरी से जाएगी या आपकी यूआर कैटेगरी से हाई कट ऑफ जोन की कट ऑफ मैं आपको बता रहा हूं। ओबीसी कैटेगरी से अगर बात करें तो यहाँ पे आपका पचहत्तर से चौरासी नंबर के करीब होगी। ईडब्ल्यूएस की अगर मैं बात करूं तो यही तिहत्तर से लेकर के आपका अठहत्तर नंबर तक यहाँ पे जाएगी। एससी कैटेगरी से अगर मैं बात करूं तो ये कट ऑफ रहेगी अड़सठ से चौहत्तर नंबर के बीच में, ठीक है। यहाँ पे और अगर बात करें तो या अगर देखें तो यहाँ पे ये रेंज आपकी एससी कैटेगरी की हो सकती है। और यहाँ पे अगर एसटी कैटेगरी की बात करूं तो यहाँ पे चौंसठ से सत्तर नंबर के बीच में आपकी एक्सपेक्टेड कट ऑफ जाएगी। अगर आपको फाइनल सिलेक्शन लेना है तो यूआर की अगर मैं रेंज बोलूँ तो यूआर की रेंज में आपको कम से कम पचासी से पंचानवे नंबर आपके होने चाहिए यूआर कैटेगरी में। ओबीसी कैटेगरी में बोलूँ तो कम से कम तिरासी से लेके बानवे नंबर तक आपके होने चाहिए फाइनल कट ऑफ में, हाई और लो बोल रहा हूं मैं। और ईडब्ल्यूएस में अगर बात करें तो अस्सी से यहाँ पे पचासी नंबर अट्ठासी नंबर तक आपके होने चाहिए। मैं सेफ स्कोर बोल रहा हूं to get any post, to get post, ठीक है, मतलब आपका फाइनल सिलेक्शन डीवी के बाद का फाइनल सिलेक्शन की मैं बात कर रहा हूं। To get post, cut off clear करने वाला नहीं होगा क्लियर वहां पे, ठीक है। आपको मैं फाइनल सिलेक्शन की बात बता रहा हूं, कम से कम आप दस नंबर, सात से दस नंबर मान के चलो। अगर एससी कैटेगरी हो तो कम से कम पचहत्तर प्लस होने चाहिए और एसटी कैटेगरी हो तो समझ के चलो सत्तर प्लस तो होने ही होने चाहिए। इसके अलावा अगर मैं लो कट ऑफ जोन की बात करूं, जो ऐसे जोन जो एक ऐसे जोन में आते हैं जहां पे कट ऑफ आपकी कम जाती है, तो यूआर कैटेगरी से जो आपका जाएगा 70 से 76 जा सकता है। ओबीसी कैटेगरी की अगर मैं बात करूं तो अड़सठ से चौहत्तर नंबर, ईडब्ल्यूएस कैटेगरी की बात करूं तो छाछठ से सत्तर नंबर और एससी कैटेगरी की बात करूं तो बासठ से छाछठ नंबर और एसटी कैटेगरी की बात करूं तो अंठावन से चौंसठ नंबर के बीच में जाएगी। अगर आप सेफ स्कोर की बात करें तो सेफ स्कोर कहाँ पे है, आप ये समझ लीजिए कि अगर आप 76 से अगर आपका 85 यहाँ पे, बल्कि आप थोड़ा सा ज़्यादा ही मान करके चलो, ठीक है, final cut off to get any post, यानी अठहत्तर नंबर से अगर आपके अट्ठासी नंबर नब्बे नंबर के करीब आपका जा रहा है तो आप यहाँ पे एक पोस्ट ले सकते हैं, आप यहाँ पे एक पोस्ट ले सकते हैं टू गेट पोस्ट, क्योंकि भाई चाहे आप लो कट ऑफ जोन से हो चाहे हाई कट ऑफ जोन से हो, हर जोन से बच्चा अच्छा खासा स्कोर करता ही है पेपर में, नो डाउट। ओबीसी में आपके 75 से 85 नंबर के बीच में यहाँ पे थोड़ा सा आपका चीज़ें वेरी करेंगी। ईडब्ल्यूएस कैटेगरी की अगर मैं बात करूँ तो 70 से 78 नंबर आपके होने चाहिए यहाँ पे। एससी कैटेगरी की अगर मैं बात करूँ तो अगर लो कट ऑफ जोन में भी है, फाइनल मेरिट में अगर आप जाना चाहते हैं तो यहाँ पे 68 से 74 नंबर के बीच में आपका वेरी कर सकता है जोन टू जोन। और एसटी कैटेगरी में भी आपको कम से कम 64 नंबर से ऊपर होने ही चाहिए आपके, ठीक है। To get to get post, ये आपकी फाइनल सिलेक्शन की बात कर रहा हूँ कि डीवी के बाद भी तुम्हारा सिलेक्शन हो जाए, बाद भी सिलेक्शन हो जाए, इसकी मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है। ये नहीं बात कर रहा हूँ कि तुम्हारा कट ऑफ बस क्लियर हो जाए, ठीक है। चलिए तो यहीं पे वीडियो खत्म करते हैं गाइज। सिलेक्शन यहाँ पे टारगेट बैच चल रहा है आरआरबी पीओ का प्रीलिम्स और मेंस का, राधे सर, लोकेश सर और आदित्य सर पढ़ाएंगे। 1374 में ये बैच आपको सौरभ कोड से मैक्सिमम डिस्काउंट के साथ मिलेगा। शानदार तरीके से Oliveboard के साथ जुड़ें और अपनी प्रिपरेशन करें। सुपर सिलेक्शन स्पेशल ऑफर चल रहा है 20 जून तक, धड़ाधड़ इसमें डिस्काउंट है 55% ऑफ का। Oliveboard ऐप आप डाउनलोड कर सकते हैं प्ले स्टोर से और Oliveboard dot in website visit कर सकते हैं। सौरभ कोड का इस्तेमाल करके मैक्सिमम डिस्काउंट आप ले सकते हैं। सारे एसएससी बैंकिंग रेलवे कोर्सेज में maximum possible discount Saurabh code पे आपको मिलने वाला है। लाइक जरूर करो, कमेंट करके बताओ कि आपके अकॉर्डिंग एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या होनी चाहिए, कौन से जोन से हो आप, किस जोन से हो आप, अपना जोन का नाम जरूर बताओ, आपने कितने अटेम्प्ट करे हैं सवाल वो भी आपको यहाँ पे बताना है, और ये बताना है कि अपना एक्सपेक्टेड स्कोर आपको क्या लगता है कितना होगा, ये सारी चीजें आपको बताना है। सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन जरूर प्रेस करिए, शेयर करिए दोस्तों के साथ। मिलते हैं अगली वीडियो में, ख्याल रखिएगा, take care, bye bye and have a nice day.